निवेश कहाँ करना चाहिए? share market में, bonds में, म्यूचुअल फंड्स में, कहाँ करें, कैसे करें? कंपनी किसी भी केस में लॉस में हो या ज्यादा profit में हो, अगर भविष्य में वो कंपनी बंद होने के कगार पर होती है तो आपने जो लोन के रूप में पैसा दिया है वो सिक्योर है। नमस्कार दोस्तों, वैल्यू ऑफ इन्वेस्टिंग की इस वीडियो में मैं डॉक्टर amit maheshwari आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, हम में से हर व्यक्ति अपने निवेश पर अधिक से अधिक रिटर्न पाना चाहता है, लेकिन वो ये नहीं समझ पाता कि मुझे निवेश कहाँ करना चाहिए। सेविंग बैंक अकाउंट में, एफडी में, रेकरिंग डिपॉजिट में, share market में, bonds में, म्यूचुअल फंड्स में, कहाँ करें, कैसे करें जहाँ पर हमारा पैसा सेफ भी रहे और ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न हमें मिले। तो आज हम बात करेंगे where to invest for best return. ऐसा हम कहाँ निवेश करें कि हमें हमारी इनकम पर, हमारी इन्वेस्टमेंट पर सबसे ज़्यादा इनकम मिले और वो सेफ भी हो। तो बात करते हैं शेयर वर्सेस bonds के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले ना कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है कि shares क्या होते हैं और bonds क्या होते हैं। फंड अगर आप कहीं भी इन्वेस्ट करते हैं तो वो फंड कंपनी अपनी ग्रोथ के लिए यूटिलाइज करती है, और एक कंपनी फंड को एकत्रित करने के लिए, फंड की कलेक्शन करने के लिए दो तरीके से फंड इकट्ठा करती है, या तो वो इक्विटी के माध्यम से करती है या डेट के माध्यम से। इक्विटी का मतलब है कंपनी की ओनरशिप, कंपनी की पार्टनरशिप, कंपनी में एक तरह की स्टेक होल्डिंग। तो कंपनी ओनर ये कहते हैं कि हम आपको अपनी कंपनी की स्टेक होल्डिंग देते हैं, उसके बदले आप हमारी कंपनी में पैसा इन्वेस्ट करो, एक तरह से कंपनी के शेयर होल्डर बन जाओ, मालिक बन जाओ। कंपनी में यदि profit होता है तो आपको भी profit होगा, शेयर की वैल्यू यदि बढ़ती है और आप उसे बेचते हैं तो आपको profit होगा, शेयर की वैल्यू घटती है तो आपको भी लॉस होने की संभावना है। और यदि कंपनी अच्छा परफॉर्म करती है तो डिविडेंड के रूप में आपको इनकम मिलने वाली है। तो यहाँ पर रिस्क फैक्टर इन्वॉल्व होता है। दूसरा तरीका होता है डेट इकट्ठा करने का, फंड इकट्ठा करने का, वो होता है डेट। डेट मतलब एक तरह से कर्जा। आज बहुत सारी कंपनी अपनी कंपनी की इक्विटी इशू नहीं करती, वो कहती है आप हमारी कंपनी को कर्ज दो जिसके बदले में हम आपको फिक्स परसेंटेज ऑफ इनकम देने वाले हैं। मान लीजिए एक कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड, ये company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, प्रॉपरली हाईली ग्रोथ वाली कंपनी है, तेजी से आगे बढ़ती जा रही है, अपने फ्रेंचाइजी, डीलर, डिस्ट्रीब्यूटर का नेटवर्क तेजी से बढ़ाती जा रही है। अब कंपनी को एक्सपेंशन करने के लिए, नए फैक्ट्री सेटअप्स लगाने के लिए, भविष्य में नए नए शोरूम्स खोलने के लिए, एडवर्टीजमेंट के लिए, ब्रांडिंग के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए बहुत सारा फंड चाहिए। तो कंपनी दो तरह से फंड इकट्ठा करेगी, या तो कंपनी की इक्विटी मतलब ओनरशिप देकर लोगों को अपने कंपनी की हिस्सेदारी देकर उन्हें पार्टनर बनाएगी, या कंपनी कहेगी आप हमें डेट दें और हम आपको fix, fix percentage of income देने वाले हैं। तो आज हम बात करते हैं कि शेयर वर्सेस बॉन्ड में जब हम इक्विटी की बात करते हैं तो इक्विटी में एक कंपनी अपनी कंपनी के शेयर इशू करती है। इसका मतलब आप कंपनी की एक हिस्सेदारी ले लेते हैं, और हिस्सेदारी का मतलब है कहीं ना कहीं उस कंपनी की डिसीजंस में और बहुत सारी चीज़ों में आपको भी महत्व दिया जाता है। एक उदाहरण के रूप में लेते हैं, मान लीजिए कंपनी का शेयर प्राइस है दस रुपये। कंपनी ने कहा मैं एक यूनिट शेयर प्राइस का दस रुपये रखता हूं और मेरी कंपनी के एक लाख शेयर मार्केट में इशू करता हूं। इसका मतलब कंपनी की टोटल इक्विटी कितनी हो गई, कंपनी की टोटल वैल्यू कितनी हो गई इक्विटी के अकॉर्डिंग, पर शेयर प्राइस और नंबर ऑफ शेयर से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो दस लाख रुपए की उस कंपनी की इक्विटी की वैल्यू हो गई। लेकिन कंपनी कभी भी हंड्रेड परसेंट इक्विटी मार्केट में इशू नहीं करती है, शेयर के रूप में नहीं बेचती है, क्योंकि उसके बाद कंपनी के हाथ में क्या रह जाएगा, कंपनी की ओनरशिप दूसरे लोगों के हाथ में चली जाएगी। कंपनी कहती है हमें जितने पैसे की जरूरत है केवल उतने ही शेयर हम इशू करेंगे। मान लीजिए एक कंपनी ने अपने सिर्फ दो हज़ार शेयर ही इशू किए हैं और दस रुपये का एक शेयर है, मतलब बीस हज़ार की वैल्यू के शेयर कंपनी ने मार्केट में लगा दिए। अब क्योंकि कंपनी के नंबर ऑफ शेयर बहुत लिमिटेड है तो बहुत सारे लोग उस शेयर को खरीदने के लिए इंटरेस्ट पैदा इंटरेस्ट शो करेंगे, या बहुत सारे लोग उस कंपनी को के शेयर को बेचने के लिए इंटरेस्ट पैदा करेंगे। तो यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर डिमांड एंड सप्लाई के आधार पर निर्णय होगा कि उस कंपनी का शेयर प्राइस क्या होने वाला है। इसका मतलब शेयर से जो इनकम होने वाली है वो दो तरह से होती है। एक तो डिविडेंड इनकम, कंपनी जो अपना profit कमाएगी उसका लाभांश का एक हिस्सा जब शेयर होल्डर को डिस्ट्रीब्यूट करेगी तो आपको डिविडेंड इनकम होगी, और दूसरा profit या लॉस आपको होने वाला है कंपनी के मार्केट शेयर प्राइस के आधार पर। भविष्य में उसका शेयर प्राइस कितना है, अगर आप शेयर सेल या परचेज करते हैं तो उसमें आपको profit या लॉस होने की संभावना है। वहीं अगर हम bonds की बात करें तो bonds क्या है? bonds एक तरह का कर्जा है। Bonds are like a debt to the company. ये कंपनी में कर्जे के रूप में होता है। इस तरह से समझ लीजिए कि आपके किसी रिलेटिव ने एक बिजनेस स्टार्ट किया और वो कहता है कि बिजनेस को रन करने के लिए मुझे आप एक तरह से लोन दे दीजिए, मतलब कंपनी में कोई पार्टनरशिप आपको नहीं मिली। तो यहाँ पर आपने क्या किया है कि एक तरह से लोन दिया है, और जब लोन दिया है तो इसका स्पष्ट मतलब है कि कंपनी में आपकी कोई ओनरशिप नहीं है, कंपनी की कोई स्टेक होल्डिंग आपके पास नहीं है। कंपनी भविष्य में profit कमाए उससे आपको कोई लेना देना नहीं है, कंपनी को भविष्य में लॉस हो जाए तो भी कोई लेना देना नहीं है। अगर भविष्य में वो कंपनी बंद होने के कगार पर होती है तो आपने जो लोन के रूप में पैसा दिया है वो सिक्योर है, क्योंकि बाकी बचा हुआ पैसा ही शेयर होल्डर्स में बांटा जाता है। तो यहाँ पर आपका जो पैसा है, जो आपकी कैपिटल है, बहुत सेफ रहने वाली है, और इसके एवज में fix percentage of return in terms of income मिलती है एक कंपनी के बॉन्ड होल्डर को। यहाँ पर सेफ साइड इन्वेस्टमेंट कहा जाता है इसको। इसमें रिस्क कम है तो इसमें इनकम भी कम है। रिस्क कम क्यों है कि यदि कंपनी किसी भी केस में लॉस में हो या ज़्यादा profit में हो तो आपको मिलने वाला कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट नहीं होने वाला है। तो यहाँ पर मैं इसको एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ। मान लीजिए मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी ने मार्केट में अपने शेयर को लॉन्च किया और कंपनी ने सिर्फ नंबर ऑफ शेयर 500 इशू किए और डिमांड एंड सप्लाई के आधार पर डिसाइड हुआ जिस शेयर का बुक वैल्यू प्राइस टेन रुपी था वहां लोग दो सौ रुपये का वो शेयर खरीदने के लिए तैयार हो गए। मतलब यदि आपने दो सौ रुपये के रेट पर शेयर खरीदा है और पाँच सौ शेयर खरीदे हैं तो आपने एक लाख रुपए कंपनी में इन्वेस्ट कर दिए स्टेक होल्डिंग लेने के लिए, शेयर होल्डिंग लेने के लिए या कंपनी के शेयर परचेज करने के लिए। लेकिन मान लीजिए कंपनी ने कहा कि हम बॉन्ड इश्यू करते हैं और एक बॉन्ड की वैल्यू दस हज़ार है, आपने दस बॉन्ड लिए हैं और दो साल के लिए लिए हैं, तो आपको जो दस बॉन्ड हैं वो एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट हो गई। कंपनी आपको बताएगी कि बॉन्ड पर कितना रिटर्न आपको फिक्स मिलने वाला है। कंपनी को ज़्यादा profit हो तब भी, लॉस हो तब भी, और कंपनी बंद होने के कगार पर हो तब भी। फॉर एग्जाम्पल वो फोर्टीन परसेंट का रिटर्न आपको देते हैं, तो इसका मतलब एक लाख रुपए पर चौदह हज़ार रुपये पर एनम आपको मिलने वाले हैं। अगले दो साल में आपको अट्ठाईस हज़ार रुपये इनकम हो जाएगी और आपका एक लाख रुपए hundred percent safe and secure रहेगा। लेकिन दो साल बाद इस शेयर की वैल्यू क्या होगी ये इस बात पर निर्भर होगा कि कंपनी का विजन क्या है, कंपनी के फंडामेंटल कैसे हैं, गवर्नमेंट की उस कंपनी के प्रोडक्ट के प्रति क्या स्कीम्स हैं, या भविष्य में कंपनी का एक्सपेंशन क्या है, कंपनी क्या नए प्रोडक्ट्स लेके आ रही हैं, कंपनी की कैश लिक्विडिटी कितनी है, profit मार्जिन कितना है, कंपनी कैसे एक्सपेंशन की ओर तेजी से बढ़ती जा रही है। मान लीजिए उस शेयर का प्राइस हो जाता है पंद्रह सौ रुपये पर शेयर। आपके पास कितने शेयर हैं? पाँच सौ शेयर। तो पंद्रह पंजे पचहत्तर, सात लाख पचास हज़ार रुपये आपके शेयर की वैल्यू हो जाने वाली है जो आपने एक लाख रुपए में खरीदे थे। यहाँ पर परसेंटेज ऑफ profit का कोई फिक्स रेशो नहीं है। जैसे जैसे कंपनी के शेयर की डिमांड बढ़ेगी आपकी इनकम और आपकी इन्वेस्टमेंट बढ़ती चली जाएगी। और अगर इन केस कंपनी के शेयर की डिमांड घटती है, भविष्य में शेयर का प्राइस मान लीजिए केवल दस रुपये रह जाता है, तो आपकी कैपिटल की वैल्यू पाँच सौ गुना में दस, पाँच हज़ार रुपये रह जाने वाली है जो एक लाख रुपए के शेयर आपने खरीदे थे। क्यों? क्योंकि ये डिपेंड करता है डिमांड एंड सप्लाई पर, कंपनी के फंडामेंटल पर, कंपनी के टेक्निकल एनालिसिस पर और साथ ही साथ मार्केट के सेंटीमेंट्स पर कि भविष्य में उस शेयर की वैल्यू क्या होगी। इसीलिए एक डायलॉग आपने सुना होगा, रिस्क है तो इश्क है। जहाँ पर ज़्यादा रिस्क है तो ज़्यादा इनकम भी है, ज़्यादा ग्रोथ की पॉसिबिलिटी है भी है, और जहाँ पर रिस्क नहीं है वहाँ पर सेफ परसेंटेज ऑफ रिटर्न आपको मिलने वाला है। आपको ये देखना है कि आप कंपनी के bonds खरीदना चाहते हैं या शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। फ्रेंड्स, मैं अपनी इन्वेस्टमेंट का जो रेशो डिसाइड करता हूं वो कुछ इस तरह से होता है। मेरा रेशो जो है वो है फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी। फिफ्टी परसेंट मैं शेयर में इन्वेस्ट करता हूं जहां मुझे ज़्यादा रिटर्न मिलने की संभावना है क्योंकि रिस्क भी ज़्यादा है, है ना। एग्जाम्पल के रूप में मैं एक लाख रुपए पर मंथ इन्वेस्ट कर रहा हूं तो मैं यहां से पचास हज़ार रुपये शेयर में इन्वेस्ट करता हूं, तीस हज़ार रुपये bonds, म्यूचुअल फंड्स इसमें इन्वेस्ट करता हूं और बीस हज़ार रुपये ऐसी जगह इन्वेस्ट करता हूं जहां पर मुझे एक फिक्स परसेंटेज ऑफ रिटर्न मिलता रहे। यह आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप अपनी इनकम सोर्स के अनुसार, आप अपनी रिस्क बेयरिंग कैपेसिटी के अनुसार, आप अपने भविष्य में ग्रोथ की संभावनाओं के आधार पर आप कहां निवेश करना पसंद करेंगे और किस अनुपात में निवेश करना पसंद करेंगे। साथ ही साथ अगर भविष्य में ग्रोथ की संभावनाएं बहुत अधिक हैं या बहुत कम है, उसके बावजूद भी आप अपनी कुल आय का दस प्रतिशत कम से कम निवेश ज़रूर करें, क्योंकि डिसिप्लिन से जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो छोटा-छोटा इन्वेस्टमेंट एक बार मल्टीप्लाई होके बहुत बड़ी वैल्यू बन जाता है। इसीलिए हमेशा निवेश करें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।